आप देख रहे हैं धर्म शिक्षा जाएगी नक्षत्र अनुराधर अने वाले रातरी गए 9.24 मेर तक तदुपरान जेष्ठा नक्षत्र आरंब हो जाएगा गरत्योहार में आज है रूद्र गृत्र पीडिया वित्रों अगर आपको आज का पंचांग और भी विश्तार से जानना हो एक-एक मौहृरतों गयाम जानना हो तो डिस्क्रिप्शन में आज के पंचांग का लिंक दिया हुआ है वहाँ जाकर आप आज का पंचांग विश्थार पूर्ग जान सकते हैं एक-एक मुहुर तो गया में जान सकते हैं आज के संपून रासीफल के वीडियो में हम जानने वाले कुल 12 रासियों का आज का रासीफल साथ हम जानेंगे आज का सुब समय असुब समय दिसासूल सुब खादे रासी उनसर क्या खादे पतात आपके लिए सुब रहेगा रासी उनसर कौन सर रंग आपके लिए सुब रह और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमाय चैनल धर्मसिक्षा को सब्सक्राइब जरूर करें इसी तरह की कंटेंट इस पर आते रहते हैं और ये बिल्कुल भरोसे मंद है आप इनके सभी खई दे गए सुधरत्न को पहनिए और अपने परिवार को भी इसका लाब दिलवाईए मैं तो आज के बारा रासी का रासी फल आपको बताना आराम करूँ उससे पहले आएए एक नाजर डाने आज के गरहों की स्थेती पर क्योंकि गरहों की स्थेती पर ही पूरा का पूरा रासी फल निर्भर करता है आज राहु मेस, मंगल विरिस, केतू तुला, चन्दरमा, बुद, सुकर, सूर्य सभी एक साथ विच्चिक रासी में, सनी मकर रासी में, गुरू, मीन रासी में विराजित है तो इनी सभी गरहों का मिलादल हाल आज के रासी फल में हम जानेंगे तो आईए बात करेंगे पहली रासी मेश रासी की मेश रासी में चंद्रमा आठवें स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप मेश रासी के जातकों के व्यक्तित में निखार आ सकता है आत्मिस्वास में बढ़ोतरी हो सकती है आज किन अपने विव्यक्तित पर विशेश तोर पर ध्यान दें, आज किन अपने गुस्से पर भी नियंतन रखें किसी से वाद व्याद में तो बिल्कुल भी ना परें परोशियों तो छोटे भाई बहनों से समंध मधूर रखने का प्रयास करें घर से जब भी बाहर निकलें, अपने वाहन को नियंतन में चलाएं धीरे चलाएं आज लड़ाई जगरे के साथ साथ दुरुघटना के भी योग बन रहें तो आपको थोड़ा समल कर रहना होगा आज किन जब भी घर से बाहर निकलें, तो वीडियो के अंत में बताएगा इस सुबखाद्य को खा कर ही निकलें ताकि घर से बाहर किसी प्रकार के दुरुघटना या लड़ाई जगरे का सामना तो आपको बिल्कुल भी ना करना पड़े व्यापार और धन की बात करें, तो आई की दिष्टी से आज किन आपके लिए सामानने रहने वाला है फिर भी अपने व्यापार पर ध्यान दें और फिजूल घर्ची से बिल्कुल बचें विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामानने से थोड़ा कम रहेगा विद्यार्थी अपने मन को भटकने से बचाएं आज आपका मन पेक्षाकरित जदा चंचल रह सकता है स्वास्त की बात के स्वास्त से समंदित कुछ परेशा नहीं आपको आ सकती है मानसिक तनाव रह सकता है किसी प्रकार की चिंता रह सकती है प्रेम समंद की बात के जीवन साथी साथ सामन जस्य बना के रखने का प्रयास करें जीवन साथी से मनमोटाव होने की संभावना बन रही है तो आपको ही अच्छे समन बना के रखने का प्रयास करना चाहिए आज की नगार दही खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग क्रीम कलर लगी नंबर रहने वाला तीन बात करेंगे वरिशरासी की वरिशरासी म्चदरमा साथमय स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसूब विशरासी वालों जातकों के लिए आज कर दिन परसंदता से भरा हुआ रहने वाला है आज दिन भर में कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ति आपको हो सकती है परिवार्जनों और सगे समंधियों में आपस में प्रियम और सद्भाव बना रहेगा ओफिस में सहकरिमियों का सहयोग भी प्राप्त होगा तथा सरकारी कारियों सापको लाव भी मिलेगा आज किसी प्रियेजन से आपकी मुलाकात हो सकती है व्यापार और धन की बात करें तो आज पार्टनर्शिप के माध्यम से व्यापार में लाव आपको हो सकता है सुसराल के पक्से से भी कुछ धन की प्राप्ति हो सकती है भूमी, प्रोपटी और मकान के सुख में विर्धी भी हो सकती है आपके व्यक्ति का सुख में विर्धी होगी आपकी आई में बढ़ोतरी भी होगी और बचत भी आपके आज बरती भी नजर आ रही है विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज का दिन उत्तम रहने वाला है मेहनत करें उसका फल आपको जरूर बिलेगा स्वास्त की बातकेद स्वास्त के देश्टी से आज किन आपके लिए अच्छा रहने वाला है फिर भी अपने स्वास्ते का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समंध की बात के आज दाम पत्ते जीवन की खुशियां बढ़ सकती है जीवन साथी के सहयोग से आपके काम बन सकते है प्रेम समंधों के लिए आज के इन बहुती अच्छा रहने वाला है आज के जोड़ ये जोड़ से बनीवी चीएं खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज कलर लकी नमर नौ रहने वाला है बात करेंगे मिथुन रासी की मिथुन रासी मचंद्रमा छठे स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुद मिथुन रासी वालों को आज संतान के तरब से थोरी चिंता रह सकती है अपने संतान का ध्यान रखें आपके अधिनस्त करमचारी और नोकरों का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है हिम्मत और प्राक्राम आपका बनावा रहेगा व्यापारों धन की बात करें तो आज का दिन आपके लिए काफी उनती दैग रहने वाला है आपकी उनती हो सकती है आएके नई स्रोध बनेंगे व्यापार में विल लाब होगा पैतिक संपत्ती का लाब आपको मिल सकता है दूबावा फसावा कोई धन भी प्राप्त हो सकता है छोटे भाई बानों से सहयोग तथा लाब आपको मिल सकता है विद्यार्थी की बात करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन मध्यम रहने वाल है विद्यार्थियों की एक आगरता में कमी आ सकती है केरियर में संगर्स की योग बन रहे हैं लेकिन संगर्स के पच्चात सफलता मिलने की योग भी बन रहे हैं स्वास्त की बात करें स्वास्त की देश्ट्री से आज करें आपके अच्छा रहने वाल है फिर भी आपको अपने स्वास्त का ध्यान जोर रखना चाहिए प्रेम समंद की बात कहए, प्रेम समंदों के लिए आज कर इन सामाने रहने वाल है, अपने जीवन साथी का ध्यान रखे, आने वाले दिनों की योजनाय उनके साथ सेयर करें, इस से आपके समंद बहतर होंगे, आज कर इन चुकुंदर खाएंगे, तो आपके लिए सुप रह प्राप्त में आपको सफलता मिलेगी। भगवान का आसिरवाद भी आपको प्राप्त होगा। अपने से बड़े और गुरुजोनों का आसिरवाद आपको प्राप्त होगा। कहीं तीर थियात्रा पे जाने के योग भी बन सकते हैं। साथी साथ अच्छे समाचार की प्राप आपको मिल सकती है. माता के स्वास्ति का भी आपको ध्यान आज रखना चाहिए. व्यापार और धन की बात करें तो आपके भागे में व्यर्धी होगी, आई के शुरुत बढ़ेंगे व्यापार में लाभ होगा, बड़े भाईवानों का सहिवगी प्राप्त होगा. विद्या ताके स्वास्ते का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समन्थ के लिए आज के दिन सामानने रहने वाला है जीवन साथ ही से हलकी नोग जोग हो सकती है लेकिन बाद में सब कुछ सामानने भी हो जाएगा आज के दिन पाधाम खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके सिंगरासीम चंद्रमा चोथे अस्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप सिंगरासी वालों के लिए आज का दिन रुके हुए कारी को फसे हुए कारी को बनाने वाला दिन है जितने भी आपके रुके हुए फसे हुए बिगरे हुए कारी है उन सब को खत्म करने की कोसिस क आज उनको खत्म करने में आपको सफलता मिलेगी। मान समान में भी बिर्दी होगी, पिता का सहयोग भी प्राप्त होगा। आपकी कुण्डली से आपके संतान को सफलता की प्राप्ती होगी और उनके काड़ी भी बनेंगे। साथ ही अपने गुस्षए पर नियंतर रखें, परोस्यों से, मितरों से, सगे समंधियों से, संबंध मधूर बनाने की कोसिस करें। उनसे लराई जगरे की योग बनना है तो उत्तम यही रहेगा कि आप अपने आप पर ही नियंतरन रखें, किसी से लराई जगरा तो बिलकुल भी ना करें। व्यापार और धन की बात करें, तो व्यापार में आज आपको हानी हो सकती है, व्यर्थ के और फिजोल खर्चों से आपको बचना चाहिए, विद्यार्थी की बात करें, विद्यार्थियों के लिए आज के दिन खर्चिला रह सकता है, आपको अपने फिजोल खर्चों पे नि प्रेम समंध की बात करें तो प्रेम समंधों के लिए आज के इन सामाने से कम रहने वाला है जी वनसाथी से वादिवाद आपके हो सकते हैं तो आपको आज आपसी सामान जस्य बना के रखना होगा आज के इन ब्राउन राइस यानी की पक्का चावल खाएंगे तो आपके लि प्रतिष्ठा में विर्धी होगी ओफिस में सगे समध्यों मित्रों में आपका मान समान बढ़ेगा आज के लिए कुल मिलाकर सुब रहने वाला है बात करेंगे व्यापार और धनकी तो कन्या राशी के जातकों के लिए आज अचानक से धनलाप की योग बन रहें मकान और घर बनने की योग भी बन रहें व्यापार योग के लिए आज किन काफी लाबदाएक भी रहने वाला है आपके लिए आज अच्छे से योग भी बन रहे है अगर आज किन कुछ नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी लेकिन नया कारी आरम करने से पहले से मिलेगी स्वास्थ की बात करें स्वास्थ के देश्टी से आज करें आपके लिए बढ़िया रहने वाला है आज आपका मन और सरीर दोनों स्वास्थ रहेगा प्रेम समंद्ध की बात करें प्रेम समंद्धों के लिए आज करें बढ़िया रहने वाला है रिस्तों में नई भी हो सकती है आज के दूद या दूद से बनी भी चिये खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग नीलारंग लगी नमर तीन धने वाला है बात केंगे तुलारासी की तुलारासी में चंद्रमा दूसरे इस्थान में विराजित है जिसके फ् आर्मिक कारियों पर और मांगलिक कारियों पर आपके खर्चे हो सकते हैं, आपको कुछ अच्छे समाचार की प्राप्ती भी हो सकती हैं। जरूर मिलेगी। स्वास्त की बात के स्वास्त की देश्टी से आजके आपके लिए मध्यम रहने वाला है। विश्चीकरासीम चंद्रमा पर्थामस्थान में विराजित हैं, जिसके फ्रसो विश्चीकरासी वालों के लिए आजके बहुती साकारत्मक रहने वाला है। आजके अपने पराक्राम के बल पर और महनत के बल पर अपनी आए में बढ़ुतरी होगी यात्रा के वियोग बन रहे हैं आपके लिए और यात्रा आपके सुब रहने वाली है। व्यापार के लिए जीवन जीने के लिए आपको आज नए सहियोगी भी मिल सकते हैं। स्वास्था की बात के स्वास्था के देश्ट्री से आजके आपके लिए बढ़िया रहने वाला है। फिर भी अपने स्वास्था का ध्यान चोर रखें। तले भुने और मसारेदार खानों से दूर रहें। प्रेम संबंध की बात के प्रेम संबंधों के लिए आज के उत्तम रहने वाला है आज नए संबंधों की सुरुवात हो सकती है आज के दही खायेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग औरेंज कर लखी नमर रहने वाला साथ बात कहेंगे विद्यार्थी की बारकेत विद्यार्थियों के लिए आपको ज़्यादा मेहनत भी करना पर सकता है तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिलकुल न रखें स्वास्त की बात करें स्वास्त के द्रिष्टी से आज किन आपके ठीक ठाक रहने वाले किसी प्रकार की चिंता रह सकती है साथी और नेंद्रा का सामना भी करना पर सकता है आपको तो अपने स्वास्ति का ध्यान जोड़ रखें प्रेम समन्थ की बात के प्रेम समन्थों के लिए आज किन मध्यम रहने वाल है जीवन साथी से दिन भर में कुछ अन्बन होने की संभावना बन रही है तो आपसी सामन्जास से बना के रखें आज किन ओरेंज याने की संथ राखाएंगे तब के लिए आज की बहुत ही बढ़िया रहने वाला है आज आपको परिवार्जनों का पूरा साथ मिलेगा खास करके छोटे भाइबानों से आफिस में भी सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा आपको आज किन आपके लिए यात्रा की योग बन रहे हैं और यात्रा आपकी सुभ रहने वाली है पिता का भरपूर सहयोग भी मिल सकता है आपको व्यापार अधन की बात करें तो मकरासे के जोया तक भौतिक सुख सुधाओं की चीज़ें बेशते हैं जैसे एलेक्ट्रोइंस का कोई भी सामान, मुवाईल फोन, फ्रिज कप्रे द्यादी उनके लिए आज किन बढ़िया रहने वाल है उनके व्यापार में विर्धी होगी कहीं अगर आपके पैसे बकाया हैं तो वहां से पैसे जोण मँआंगैं वहां से पैसे आपको मिल सकते हैं वध्यार्थी की बात करें विद्यार्थिों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है मेहनत करें उसका पूरा फल आपको जरूर मिलेगा स्वास्त की बात के स्वास्त के देश्टी से आज के आपके लिए बढ़िया रहने वाला है सुबह सुबह अंकुरित अनाज खाएं इससे आपका पेट साप रहेगा और आप स्वास्त भी रहेंगे बात कई प्रेम समन्दों के लिए आज कि बढ़िया रहने वाला है जिवन साथी के साथ कुछ खाली समय व्यतित करें सम्द इससे आपके और वियादा मदूर होंगे आज किन बादाम खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग गुलाबी रंग लकी नमर नौ रहने वाला है बात करें कुम्भरासी की कुम्रासीम चंद्रमा दस्में स्थान में विराजित है जिसके फ्रसुप कुम्रासी वालों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है परतिष्ठा में विर्धी होगी हर जेगा आपको मान समान मिलेगा भविसे के लिए आपको इस साकारत्मक योजनाज बना सकते हैं दूसरे सब्दों में कहें तो आज का बनायवा योजना आपको आने वाज दिनों में सफलता की प्राप्तिक करवा सकता है व्यापार औधन की बात के सभी प्रकार की भौतिक सुक्ष विधायें आपको मिलेंगी जैसे मकान भूमी वाहन माता के सुक्ष में भी विर्धी होगी जो भी कारी आप अपने दैनिक जीवन में करते हैं उसमें आपकी रुची बनी रहेगी जिसके फलसरूप उसकारी में आपको सफलता भी मिलेगी आर्थिक दिष्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाल है व्यापार में लाब होने की योग भी बन रहे है विद्यार्थी की बात के विद्यार्थियों के लिए आज किन बढ़िया रहने वाला है अपने लक्ष को साधने के लिए विशेस रनिती बना इससे आपको फायदा होगा स्वास्ते की बात के स्वास्ते के देश्टी से आज किन आपके लिए बढ़िया रहने वाला है लेकिन आपकी मानसिक सांती आज ओयुष धियर रह सकती है किसी परकार की चिंत आपको रह सकती है तो अपने स्वास्ते का ध्यान जरूर रखें प्रेम समद की बात के प्रेम समदों के लिए आज के इन सामान नहाँएं रहने वाल है जीवन साथी से आपसी सामनजस से बना के रखे हैं आज के इन ब्राउन राइस याने की पका चावल खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग सुनररंग लगी नमबर रहने वाला है साथ बात केंगे मीन दासी की मीन दासीम चंद्रमा नौवे स्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब मीन दासी वालों के लिए आज के बढ़िया रहने वाला है आध्यात्मिक सुख मिलेगा पूजा पाठ में धर्मिक कारियों में आपका मन लगेगा भगवान की किरपा अभी आप पर बनेगी स्वास्ति की किरपा पर बनी रहेगी स्वास्ति की बात के स्वास्ति की देश्टि से आज किन अपके लिए बढ़िया रहने वाला है लेकिन गैस से समद्धित कुछ समस्य आपको रह सकती है तो बाहर के खाने से बचे इससे आपका स्वास्ति खराब हो सकता है प्रेम समंद की बात के प्रेम समंदों के लिए आज किन ठीक ठा कहा जा सकता है जीवन साथी के मन में विश्वास बढ़ाने की कोशिस करें इससे आपके समंद बहतर होंगे आज किन सेब घाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रांग पी लारंग लगी नुम्मर रहने वाला है छे तो मित्रों ये तो था आज के बारा रासी का रासी फल अब जानाते हैं आज का सुब समय आज का सूब समय यानि की गुलिकाल रहने वाला है सुबह के 9बज कर 39 मैंट से लेकर दिनके 10बज कर 48 मैंट तक इस समय में कोई भी नयाकारी आरम करेंगे तो उसमें आपको सफलताहत लगेगी आज का असुब समय यानि की राहो काल रहने वह है दिन के एक बज कर 26 मेंट से लेकर दिन के दो बज कर 40 मेंट तक इस समय में कभी नया कारी आरम करेंगे तो उसमें आपको और सफलताथ लग सकती है दिसासुल उत्तर दिसा में है उत्तर दिसा में किसी भी खास प्रयूजन से यातरा राम ना करेंगे अब आपको नुक्सान हो सकता है और सुब खाद्याच का जीरा रहने वाला है जीरे का एक दोजाना खाकर भी यातरारम करेंगे किसी नए कारी को करेंगे उसमें आपको सफलतात लगेगी तो मित्रों ये दो थाज के संपून रासी भल कलके संपून रासी भल के जूरे रहे हैं धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं धर्मसिक्षा जे मतादी